जय हिंद, जय मानवताय नमः। मैं sangeetapatel, founder trustee kalasurya foundation. 22 अप्रैल 2022 को world earth day है। आप हमारे इस अर्थ को बचाने के लिए अपना क्या योगदान देने वाले हैं? हम Menstrual cup awareness के लिए एक बाइक रैली का आयोजन कर रहे हैं जो कि अहमदाबाद से सूरत जाने वाली है। अगर आप महिला हैं और आप इस बाइक रैली का हिस्सा बनना चाहती हैं तो आज ही हमारा संपर्क करें nine seven two double seven one seven nine seven five पर। आइए मैं बताती हूँ कि Menstrual cup हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। सबसे पहले मैं ये बताऊँगी कि अगर हम सैनिटरी पैड इस्तेमाल करते हैं तो अगर उसे हम डिस्कार्ड करते हैं तो उसे जनरल डस्टबिन में नहीं डालना चाहिए। ऐसा करने से आप जो कचरा लेने वाले आते हैं उन्हें एच आई वी एड्स संक्रमित कर सकती है। दूसरी बात, अगर आप सैनिटरी पैड इस्तेमाल करना बंद कर देंगे तो हमारे देश की जो महिलाएँ हैं वो आज आ, सारी बीमारियों की बात करें तो उसमें गायनिक रिलेटेड इन्फेक्शंस में दूसरे नंबर पे है। हाँ जी, दूसरे नंबर पे ये बीमारियाँ हो रही है उन्हें। इतना बड़ा चिंता का विषय है। अगर इसे हमें कम करना है या इससे निजात पानी है तो सबसे पहले हमें सैनिटरी पैड का इस्तेमाल बंद करना पड़ेगा और Menstrual cup का प्रयोग शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि Menstrual cup से ये सारी इन्फेक्शन की बीमारियों से हम छुटकारा पा सकते हैं। किस तरह से ये जानने के लिए आप हमारा संपर्क कर सकते हैं। दूसरी बात बताऊं तो Menstrual cup का प्रयोग अगर हम करते हैं तो हर साल हमारे देश की महिलाओं के द्वारा जो भी पैसा खर्च किया जाता है, जो कि हम Menstrual cup की जगह ये जो सैनिटरी पैड इस्तेमाल कर रहे हैं वो हम विदेशी कंपनियों से खरीदते हैं। तो अगर सिर्फ भारतीय महिलाओं की बात करें तो हर साल वो करीब five lakhs fifty five thousand crore रुपये अप्रोक्सीमेट इतने रुपये विदेशी कंपनियों से सैनिटरी पैड खरीदने में इस्तेमाल करती है, खर्च करती है। मतलब इनडायरेक्टली अगर हम देखने जाए तो हम भारत के अलावा दूसरे देशों को हमारे खिलाफ महासत्ता बनाने में अपना योगदान दे रहे हैं। इसकी जगह अगर हम Menstrual cup इस्तेमाल करना शुरू करेंगे और यही धनराशि हमारे देश में रहेगी तो हमें कुछ न करने के बावजूद सिर्फ महिलाओं द्वारा हम हमारे देश को एक महासत्ता बना सकते हैं। सोचिए, हो सकता है ऐसा। तीसरी बात, अगर हम Menstrual cup का प्रयोग करते हैं तो हमारी पृथ्वी को सांस लेने में हम मदद कर सकेंगे। किस तरह से? अगर पूरे साल की बात करें तो हमारी भारतीय महिलाओं के द्वारा इस पृथ्वी पर बारह सौ तीस करोड़ यूज्ड सैनिटरी पैड हर साल फेंके जाते हैं, जो कि 500 से 700 साल तक भी डिस्ट्रॉय नहीं होते हैं।
अगर इसी स्पीड से हम इस पृथ्वी पर ये पैड्स फेंकते रहे तो एक दिन ऐसा आएगा कि हम इस पृथ्वी पर चल नहीं पाएंगे, इतने सैनिटरी पैड्स आपको देखने मिलेंगे। तो अब हमें एक ही काम करना है, अगर इस पृथ्वी को बचाना है तो चलो 22 तारीख तक में हम एक संकल्प कर लें। हम सब एक पेड़ लगाएंगे जिसे हम एडॉप्ट करेंगे, वो बड़ा हो तब तक उसकी जिम्मेदारी हम लेंगे और उसके साथ एक बच्ची को एडॉप्ट करेंगे Menstrual cup देने के लिए। उससे हम Menstrual cup देंगे और उससे इस्तेमाल करने के लिए उसे प्रोत्साहित करेंगे, उसे एजुकेट करेंगे। इस तरह से हम हमारी पृथ्वी को भी बचा सकते हैं और हमारे देश को महासत्ता भी बचा बना सकते हैं और हमारे देश की महिलाओं को गायनिक इश्यू से जो इन्फेक्शन की बीमारियां हो रही है उससे भी बचा सकते हैं, पानी भी बचा सकते हैं, इस एयर को भी शुद्ध कर सकते हैं, इसमें प्रदूषित हवा न मिले उसके लिए हमारा योगदान दे सकते हैं। क्या इतने सारे फ़ायदों के लिए हम एक चीज़ का इस्तेमाल करना शुरू नहीं कर सकते? तो आइए आज हम सब मिलके ये विचार सब तक पहुंचाते हैं कि Menstrual cup का प्रयोग करें और इस पृथ्वी को बचाएं। Thank you so much.